आपने हाल ही में सुना होगा कि RBI गोल्ड खरीदने वाला सबसे बड़ा सेंट्रल बैंक बन गया है, अगर हम दुनिया के सारे सेंट्रल बैंक्स की बात करें तो। आज के पूरे सेशन में हम ये समझने की कोशिश करेंगे कि एग्जैक्टली इस चीज का मतलब क्या है, RBI जो ये कर रहा है इस चीज का क्या मतलब है और क्या संकेत RBI हम सबको देना चाहता है। तो ये सारा एनालिसिस आज के सेशन में हम बहुत अच्छे से करने वाले हैं। Hello everyone, I am Pinky और मैं आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ Adda247 पर। तो जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं, बहुत सारे न्यूज़पेपर्स ने, बहुत सारी मैगजीन्स ने ये कवर किया है कि RBI जो है वो लार्जेस्ट यानी सबसे बड़ा, या आप बोल सकते हैं जिसने सबसे ज्यादा सोना खरीदा है इस साल, सेंट्रल बैंक बन गया है अगर हम सारे दुनिया के सेंट्रल बैंक से उसको कंपेयर करते हैं तो। सिर्फ इतना ही नहीं, हमें यह भी जान लेना बहुत जरूरी है कि सिर्फ RBI ही नहीं, सिर्फ हमारा सेंट्रल बैंक ही नहीं, दुनिया के जितने भी सेंट्रल बैंक्स हैं सभी बेसिकली ज्यादा से ज्यादा सोना खरीदने की कोशिश कर रहे हैं या फिर सोना जमा करने की कोशिश कर रहे हैं। यहां पर I am sure सबसे बड़ा जो सवाल आप लोगों के दिमाग में आ रहा होगा कि ऐसा ये लोग क्यों कर रहे हैं, ऐसा एग्जैक्टली क्या होने वाला है या फिर क्या हो सकता है जिसकी वजह से जितने भी सेंट्रल बैंक्स हैं वो सोना जो है जमा करने लग रहे हैं, गोल्ड को जो है अपने अपने पास as a as a reserve, as a asset जमा करने लग रहे हैं, राइट। उससे पहले मैं आपको बता दूं कि एग्जैक्ट क्या फिगर्स हैं, कितने बेसिकली यहां पर जमा हुआ है। तो 132.34 मैट्रिक टन्स जो है, अगर मैं अपने RBI की बात करूं तो हमारा इस बार का सोने का परचेज रहा है। इससे पहले अगर 2021 की मैं बात करूं तो काफी ज्यादा सोना हमने 21 में भी खरीदा था। आपको पता है कोविड के टाइम पे भी सोना जो है उसका जो रेट है बेसिकली हर चीज की करेंसी की वैल्यू, हर चीज की वैल्यू गिर गई थी, इकोनॉमीज गिर गई थी, बट सोने का जो दाम था, सोने का जो रेट था वो कहीं ना कहीं गिरा नहीं था, इनफैक्ट वो बढ़ ही रहा था। तो बेसिकली आप कहीं ना कहीं इस चीज से समझ सकते हैं कि किसी भी तरीके की इमरजेंसी आ जाए, कोई भी आपदा दुनिया में आ जाए, तो सोने का जो वैल्यू होता है वो बेसिकली इतना ज्यादा नहीं डिक्लाइन होता है, इसलिए इसको एक सेफ सेफ एसेट माना जाता है। और यही प्रिसाइसली रीजन है कि जितने भी सेंट्रल बैंक्स हैं वो जो है सोना खरीदने लग रहे हैं और अपने पास उसको एज अ एसेट प्रिजर्व करके रखने लग रहे हैं। मैं आपको कुछ ग्राफ्स दिखाना चाहती हूं यहां पर, जिससे आपको क्लियर हो जाएगा कि हम जो हैं सोने को ज्यादा से ज्यादा आजकल खरीदने लग रहे हैं। अगर मैं कुछ कंट्रीज के साथ इसको कंपेयर करूं तो यहां पर आपको रशिया दिखेगा, ये 2015 से अब तक का डेटा है। रशिया हो गया, चाइना हो गया, ठीक है। तो ये एकदम अपडेटेड डेटा नहीं है क्योंकि एकदम तो हमारा RBI जो है वो नंबर वन पर है, बट फिर भी रशिया, चाइना जैसे कंट्रीज भी जो है सोने को प्रिजर्व करके रखने लग रहे हैं और इनफैक्ट रशिया और चाइना के तो नंबर्स भी साफ साफ नहीं आ रहे हैं। तो ये अनुमान लगाया जा रहा है कि रशिया और चाइना तो और भी ज्यादा वो जो है सोना इकट्ठा करने लग रहे हैं। बट चाइना, आपको पता है, चाइना के मीडिया कभी भी सच्ची खबरें बाहर देती नहीं है, ठीक है, उनको इतनी इतना राइट ही नहीं है, इतनी लिबर्टी ही नहीं है कि जो सच्ची रिपोर्ट्स हैं वो बाहर आने दे। और रशिया शायद रशिया यूक्रेन वॉर की वजह से अपने सारे सच्चे नंबर्स बाहर नहीं आने दे रहा है। बट हमारा आज का जो समझने का जो मुद्दा है वो ये होना चाहिए कि इंडिया और उसके साथ साथ जितने भी सेंट्रल बैंक्स हैं, जितनी भी कंट्रीज के सेंट्रल बैंक्स हैं, सब जो है वो सोना जमा करने लग रहे हैं। जैसे अगर आप यहाँ पर rbi का ये डेटा देखें जो कि मार्च <clears throat> मार्च से शुरू है और ये मार्च बेसिकली मार्च 2022 तक का ये डेटा है, राइट। मार्च आ, <clears throat> मार्च का ये डेटा है, मार्च का ये डेटा है और आप यहाँ पर देख सकते हैं कि लगातार जो है खरीद जो है वो बढ़ी है और अब तो अब तो हम दिसंबर में हैं, काफी ज्यादा ये खरीद जो है बढ़ गई है। अब यहां पर आता है सबसे बड़ा सवाल कि जी ऐसा क्यों हो रहा है, सोना सब लोग क्यों खरीदने लग रहे हैं, क्यों अपने फॉरेक्स रिजर्व में सोने का जो नंबर है, सोने का जो <clears throat> जो इकट्ठा कर रहे हैं वो क्यों बढ़ा रहे हैं। इसका सबसे जो दो मेजर कारण है जो निकल कर आते हैं। सबसे पहले है सोना जो होता है वो एक हेज इंस्ट्रूमेंट है। हेज इंस्ट्रूमेंट ये है कि कोई भी इमरजेंसी आ जाए, चाहे कोई जैसे कोविड आ गया, ठीक है, मान लो कल को मंदी आ जाती है, आपको पता है बहुत सारे बहुत सारी बड़ी बड़ी ऑर्गेनाइजेशंस ने, बहुत सारे इनफैक्ट जेफ बेजोस ने और बहुत सारी वर्ल्ड बैंक, आईएमएफ, सबने किसी ना किसी तरीके का एक संकेत किया है कि 2023 में हो सकता है कि मंदी वाला साल हमें देखने को मिले, रिसेशन हमें देखने को मिले। तो बेसिकली ऐसा जो इंस्ट्रूमेंट होते हैं जो जैसा सोना हो गया, तो वो इंस्ट्रूमेंट अगर किसी भी देश के फॉरेक्स रिजर्व में अच्छा खासा पड़ा होगा तो उस उस इस देश के पास इम्यूनिटी होगी कि जी आगे किसी भी तरीके की मंदी आ जाए, कोई भी इमरजेंसी आ जाए कोविड जैसी, तो हम जो है अपने देश को अच्छे से संभाल सकते हैं, ठीक है। या फिर महंगाई आ जाए उसमें भी हेल्प करता है, क्योंकि महंगाई में आपको पता है जब महंगाई बढ़ती है तो किसी भी कंट्री की जो करेंसी होती है, मुद्रा होती है, उसकी वैल्यू घट जाती है। बट सोने के साथ ऐसा नहीं होता, महंगाई के साथ उसकी वैल्यू पर ज्यादा फर्क नहीं पड़ता है, ठीक है। तो इसीलिए कहीं ना कहीं एक सेफ इंस्ट्रूमेंट माना जाता है जो कि हमें आने वाली इमरजेंसी या फिर अनसर्टेन सिचुएशन, अनसर्टेन सिचुएशन मतलब जिनका नहीं पता होता कि कब क्या हो जाए। देश में आपको पता है एक ग्लोबलाइज्ड वर्ल्ड है, इतनी बीमारियां हैं, कोविड है, ठीक है, तो नहीं पता कब क्या हो जाए। तो इन दोनों चीजों से ही बचने के लिए अगर हमारे पास गोल्ड के रिजर्व्स होंगे अच्छे खासे, हमारे सेंट्रल बैंक के पास अगर हमारे पास अच्छा खासा फॉरेक्स रिजर्व में गोल्ड पड़ा होगा तो आपको पता है किसी भी देश के लिए ये बहुत अच्छा होगा आगे किसी भी अनसर्टेनिटी अनसर्टेनिटी से डील करने के लिए, ठीक है। आपको पता है हमारा 1990-91 के आसपास बीओपी क्राइसिस भी आया था, जब हमारे पास जो फॉरेक्स रिजर्व है वो ही एक आध हफ्ते का बच गया था, मतलब हमारे पास सिर्फ इतना इतना फॉरेक्स रिजर्व बच गया था कि हम हम सिर्फ जो है, हम सिर्फ क्या है, एक आध हफ्ते का ही सामान बाहर से ला सकते थे, वरना हमारे पास पैसे ही खत्म हो गए थे। तो कहीं ना कहीं फॉरेक्स रिजर्व मेंटेन करना भी बहुत जरूरी होता है सेंट्रल बैंक के लिए, और उसके साथ साथ फॉरेक्स रिजर्व में भी, फॉरेक्स रिजर्व भी बहुत तरीकों से मेंटेन होता है, डॉलर होता है, गोल्ड होता है। तो उसमें भी अगर गोल्ड की मैं बात करूं तो वो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है, क्योंकि उसकी वैल्यू जो है बहुत ज्यादा वॉलेटाइल नहीं रहती है, उसकी वैल्यू बहुत कंसिस्टेंट रहती है, ठीक है। तो ये दो रीजंस थे जिसकी वजह से हम ऐसा कर रहे हैं। आई होप आज का पूरा जो ये रीजन है, पूरा जो सेशन है, पूरी जो मैंने इंफॉर्मेशन दी है इस मुद्दे के रिगार्डिंग आपको बहुत अच्छे से समझ आ गई होगी। आज के लिए इतना ही। जाते जाते मैं आपको दो चीजें बताना चाहती हूँ। सबसे पहले, अगर आप किसी भी इन एग्जाम्स की प्रिपरेशन कर रहे हैं, इनमें से किसी भी एग्जाम की, RBI grade B, SEBI, SIDBI, bank of Maharashtra, MP cooperative, SAIL, किसी की भी आप प्रिपरेशन कर रहे हैं, आप Adda247 के ऐप से मेरा कोर्स खरीद सकते हैं, राइट। ये वाला कोड यूज करके Y674, जहां से आपको 78% का डिस्काउंट मिलेगा। मैं वहां पर Current Affairs पढ़ाती हूँ, हर एक हर एक हर एक कोर्स का मैं Current Affairs लेती हूँ। तो अगर आपको Current Affairs मुझसे पढ़ने हैं तो kindly join these these things, ठीक है। और ये कोड आप डेफिनेटली यूज करिए, ठीक है जी। और जाते जाते आप मैं को मैं एक खुशखबरी देना चाहती हूँ न्यू ईयर पे। आप सभी को पता होगा द बिगर पिक्चर मेरा आता है Adda247 पर, एक्चुअली आता था सुबह सुबह सात बजे। अब जो है क्योंकि बहुत ज्यादा बहुत सारे स्टूडेंट्स की एक हैवी डिमांड थी कि मैम सुबह सुबह बहुत जल्दी होता है, हम उठ नहीं पाते हैं, तो इसका टाइम आप शाम को शिफ्ट कर दीजिए। तो एक नया टाइम है जो कि मैं आप सभी को यहाँ पर दिखाना चाहती हूँ। मंडे टू फ्राइडे अब द बिगर पिक्चर आएगा पांच से छह बजे Adda247 Regulatory Bodies पर। जिन स्टूडेंट्स को नहीं पता है, आज के इशू में, आज के इस टॉपिक पे के नीचे मैं उसके डिस्क्रिप्शन में लिंक एक बारी अटैच करवा दूंगी अपने द बिगर पिक्चर का, बट उसका टाइम यहां पर चेंज हो गया है, ये आप प्लीज देख लीजिए। पहली जो मेरी क्लास होगी अलग नए समय के अनुसार, वो सेकेंड ऑफ जैन यानी परसों होगी। सो बेसिकली आपका ये एक न्यू ईयर गिफ्ट है मेरी तरफ से। तो मैं आप सभी से रिक्वेस्ट करूंगी एक नए टाइम पर, आप लोगों के लिए ही बहुत फ्लेक्सिबल है, पांच से छह बजे आप मेरे साथ जुड़िए सेकेंड जनवरी 2023 से द बिगर पिक्चर में। आज के लिए इतना ही, थैंक यू सो मच। कल मैं फिर से कुछ बर्निंग इश्यूज के साथ आऊंगी। Till then stay tuned, have a good day, bye bye.